ओशन करेंट, ओशनोग्राफी का एक important topic है, जहां से आपके exam में regular questions आते हैं, आज के इस particular class में हम लोग ocean current और especially Atlantic Ocean, Atlantic Ocean में कौन-कौन से current पाई जाते हैं, कौन से warm current है, कौन से cold current है, इसका एक short review लेते हैं, और उसका क्या impact पड़ता है, उसके flowing area में, जिस छेतर में वह बहती है, उस छेतर को वह कैसे प्रभावित करता है, आइए देखते हैं, क्या है या, सबसे पहले ocean current को अगर समझना है, तो ठंडी जल्धारा होती है, गर्म जल्धारा और ठंडी जल्धारा में, के temperature differences का सबसे बड़ा कारण है, उसका source छेतर, किस किस छेतर से वह निकल के आती है, जैसे आप देखेंगे, अगर कोई जल्धारा उचक्षान से higher latitude से lower latitude से और चलती अर्था तो वह cold से equated towards चलती है, त अब्यसी बात ही है, ठंडे छेतर से आती है, तो इसका temperature क्या होगा, या ठंडा होगा, और या cold current के category में होगा, या कैसी जल्धारा होगी, या ठंडी जल्धारा होगी, और अगर कोई जल्धारा, अगर कोई ocean current, वह निमन अक्षान से उंच अक्षान क्योंड़ा, ये zero degree है, जीरो डिगरी से pole towards अगर जाती है, वह क्या होगी, वह warm current होगी, अब्यसी बात है, cold current और warm current का effect भी अलग-अलग होगा, जो जल्धारा होगा, उसके वह भी क्या होगे, अलग-अलग होगे, cold current ठंडी जल्धारा जहां जाएगी, वहाँ अपने आसपास के छेतर के temperature क्या करे means, परसा की संभावना यहां कम होगी, बरसा सुखा के लिए responsible होगा, अर्था desert, desertification, मरुवस्थल के लिए responsible होगा, जब कि warm current जहां जाएगी, वहां की हवा गर्म होगी, हल्की होगी, उपर जाएगी, और condensed होके क्या करेगी, परसा लाएगी, तो warm current flowing area अपने flowing छेतर में warm effect हो का distribution, Atlantic Ocean में क्या है, और कितने current पाए जाते हैं, और फिर अगले series में हम लोग Pacific और Indian Ocean को देखेंगे, और फिर इस तरह से हम लोग जगरफी के छोटे-छोटे topic, जो आपके exam point of view से important है, उसको हम लो discuss करेंगे, चुकि यह आप लोगों का demand था सर, इस पे एक छोटा सा वीडिय का दिख रहा होगा, यह South America है, यह Africa है, और यह क्या है Europe है, इस चार continent के बीची Atlantic Ocean का यह shape आपको दिख रहा होगा, जो S shape में है, आप अगर जल्दारा देखेंगे, ocean currents देखेंगे, तो ocean currents का एक pattern होता है, एक प्रिवर्टी होती है, जो सभी महसागरों में पाई जाती है, और यह pattern क्या होती है, उत्री गोलार्द का एक pattern होगा, और रक्षनी गोलार्द का एक pattern होगा, यह ना केबल Atlantic Ocean में, बल्कि आप देखेंगे Pacific Ocean में भी होता है, और Indian Ocean में भी होता है, इंडियन ओसन में थोड़ा सा difference है, यह Indian Ocean के उत्री भाग में, उत्री गोलार्द में, जो equator के North पार्ट में होगा वह अन्य महासागरों की तुलना में पैटर्ण इसके डिफरेंट होंगे क्यों क्यों कि यहां नॉर्धन पार्ट में क्या लेंड लॉग्ड है जबकि पैसिफिक और एट्लांटिक ओशन क्या है पोल्टू पोल्ट है अब आईए देखते हैं अट्लांटिक एक्वेटर के सहारे एक्वेटर के 10 किलो मिटर के आसपास गैप पे एक जल्दारा चलती है जो पूरव से पस्चिम चलती है इस टू वेस्ट चलती है इसको नॉर्थ एक्वेटोरियल करेंट कहते हैं उत्तरी विस्वत रेखिए जल्दारा जो किस कैटेगरी में है गर्म इंपॉर्टेंट है यहाँ पर जल्दारा का छोटा रिव्यू ऑसिन करेंट का छोटा रिव्यू है यहां इसकी उत्पति कैसे होती है इसके लिए हम लोग सेपरेट वीडियो लेके आएंगे उसके उपर और अभी इस पर्टिकुलर वीडियो में केवल डिस्ट्रिबियू से अलग-अलग बहुत सारे कारण है बहुत सारे फेक्टर रिस्पॉंसेवल है यह क्या होता है उचक्षांस की और देखेंगे मूर जा रही है तो कि यह उचक्षांस की और मूर जा रही है और यह जल्दारा नीमन अक्षांस से लोगर लेटिटिट से हाईयर लेटिटिट दभा रहा है ऑब्यस्य बात है कर울 जलधारा होगी तो अपने असपास में गर्म प्रवो गर्म प्रवो क्या होगा यहां कर रहुगक्त क्यों क्यों कि वाल झाल की चाल चुछिक रहा होगा जर समय था होगी फिर आप देखेंगे यह जो North equatorial current है यहां एक मेन stream के रूप में Gulf stream के रूप जाता है अब Gulf stream को Gulf stream क्यों कहते है इसका reason है यहां कि यहां इसका जो source है चुकि यह North equatorial current यहां अलग-अलग branchों में बढ़ जाता है यह देखेंगे क्यूबा जमाइका एंटलीज, आइजलेंड्स हैं, ग्रेटर एंटलीज और लेसर एंटलीज, उस दूइप से टकराने के बाद यह अलग-अलग ब्रांचों में बटके गल्फ आफ मैक्सिको में जाता है, और गल्फ आफ मैक्सिको में ही एक रीवर्ड निकल के आती है, इसका माउथ है, वह मिस मिसॉरी जो अपने साथ बड़े मातरा में, यूज एमांट में वाटर लेके आती है, जिस करन्स यहां पे वाटर लेवल काफी हाई हो जाता है, और यहां पे आप देखेंगे, यह फ्लोरीडा है, और फ्लोरीडा और क्यूबा के बीच का एक छोटा सा छेतर होता है, नेरो फ्लो कर रही है, और यहां क्या है, यह अपने आसपास जो फ्लोइंग एडिया है, उस पे वार्म एफेक्ट लाता है, यहां पे यह वेस्टरली विंड का एडिया है, पच्छवा वायू का प्रभौ छेतर है, और इस वायू के प्रभौ में आके, यह जो करेंट है, ओशियन करेंट है, गल्फ एस्ट्रीम है, यह क्या करता है, यह पश्चिम से पूरव की और, इसका जो फ्लोइंग मूवमेंट होता हुआ, कहा होता है, पश्चिम से पूरव की और, और यह पच्छवा पवन के प्रभौ में आके, यह पश्चिम से पूरव की औ बहता है जिसको हम लोग करते हैं North Atlantic Drift उतरी Atlantic प्रवा जो अलग-अलग Island से टक्राने के बाद अलग-अलग ब्रांचों में बढ़ जाता है यह important है अलग-अलग ब्रांचों में बढ़ जाता है इसी में से एक ब्रांच जो हो नौर्वे के तत यह देखेंगे नौर्वे-Swueden-Finland है और यह नौर्वेजियन कॉस्ट के सहारे जाता है जिसका नाम ही है नौर्वेजियन करेंट और नौर्वेजियन क्या है यह भी एक वार्म करेंट है अपने असपास के flowing area में क्या करेगा यह वार्म effect लाएगा वार्म effect लाएगा जिसका यह प्रभा होता है नौर्वे का इसके कारण इसका temperature क्या होता है अधिक होता है इससे यह winter में भी freeze नहीं होता है यह आप देखेंगे इधर से एक current Iceland के Eastern Coast से यह एक वार्म करेंट है इसका नाम है इर्मिंगर यह मैं थोड़ा सा missing है यह cold current के form में दिया नहीं यह इर्मिंगर current है यह भी जो है Iceland के Eastern Coast से जाते हुए आगे की और move करती है तो North Atlantic Drift के ही यह सारे अलग-अलग branches है यह क्या है उत्री Atlantic Ocean के warm current है और warm current का simple effect है जहां जहां जाएगा उसके औसा तापमान को क्या करेगा उस एडिया के average temperature को बढ़ाएगा अब आईए देखते हैं North Atlantic Ocean में cold current कौन-कौन से है cold current में important current नाम सुना होगा अपने labrador जो labrador sea से आती है यह है labrador current और यह है gulf stream एक बार फिर से जब यह North Atlantic drift के रूप में बहने से पहले यह newfoundland दूइप है कौन सा दूइप है newfoundland दूइप और newfoundland आईजलेंड के पास ही यह labrador current और gulf stream का meeting होता है आपस में एक दूसरे से मिलते हैं अब एक और incident हमने warm current का क्या effect होता है cold current का क्या effect होता है climatic effect उसको discuss क्या है लेकिन जहां पर warm और cold दोनों एक दूसरे से मिलेगा ओब्यसी बात है ठंडी जल्दारा क्या होगी वह भारी होगी भारी होगी तो क्या होगी वह नीचे जाएगी जबकि same time warm current क्या होगा warm current हलकी होगी वह उपर रहेगी ठंडी और गर्म जल्दारा जब आपस में एक दूसरे से मिलती है ठंडी जल्दारा नीचे जाती है गर्म जल्दारा क्या होती है उपर रहती है जिस कारण से क्या होता है एक नया climatic condition create होता है which is inversion of temperature inversion of temperature जिसको कहते है हिंदी में तापमान की व्युत्य कर्मनता अर्थात क्या normal temperature लैफ स्टेट में हम लोग पढ़े है जो उचाई के साथ temperature क्या होता है घटता है लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होता है यहां पे उचाई के साथ temperature क्या होता है बढ़ता है means उल्टा condition होता है और इ इस तरह की जलवाईविक घटना होंगी और इस तरह के जलवाईविक घटना के दो effect है पहला कुहासा बनेगा तो यह कुहासा वाला climatic condition जो है प्लेंक्टन बनस्पती जो है प्लेंक्टन के लिए बढ़ा ही appropriate जलवाईविक दसा का निर्मान करता है या तो कि प्लेंक्टन मनता है यह ओशन का primary producer है बनस्पती है यह तो इसके उपर निर्भर बहुत सारे organisms होते है उसी में से एक मचली फिस है मचलिया है तो यहाँ पर क्या होता है यह fishing point होता है important fishing zone होता है जहां जहां farm current और cold current आपस कमे मिलेगा meeting place होगा वह एडिया क्या होगा मतस्त के लिए fishing के ल works को लेके आता है तो visibility कम होने कारण जो fishing ship होते हैं वहाँ ice works को देख नहीं पाते है और यहाँ पर accident की संभावना भी हमेशा बनी रहती है यही वह अस्थान है जब टैटेनी जो कि UK से चला था और newfoundland के पास आकर के क्या हुआ था दूबा था accident हुआ था उसका उसके पीछे responsible यह लेब्राडोर करेंट ही था तो आप लोगोंने समझा होगा लेब्राडोर करेंट का क्या कहानी है लेब्राडोर करेंट क्यों famous है लेब्राडोर करेंट किस category म आता है या cold current की कटेगडियम आता है Atlantic महासागर का या important current है जो क्या है या cold current के एक और cold current है जो Greenland के पूर्वी भाग से आ करके या North Atlantic Drift से मिलता थी या पूरा का पूरा एडिया जो देखेंगे आप या क्या है fishing area है और यहां अमेरिका के side भी और यूरोप के side भी उसके दो important जो world famous fishing area है डॉगर बैंक और grand bank यहीं पे है अब चुकि दोनों जो है दोनों Greenland current और लेब्राडोर current कोल्ड current है और North Atlantic Drift के है warm current है फिर इसी का एक जो branch है हुआ क्या होता है वह निमनक्षांस की और मूर जाता है जिसको कैनारी की जलधारा कहते है और कैनारी current कैसी current होगी चुकि यहां उच अक्षांस से निमनक्षांस की और जा रही है higher latitude से lower latitude को move कर रहे है तो obvious ही बात है क्या होगा cold current होगा और cold current होगा cold defect होगा तो temperature कम होगी वर्सा नहीं होगी क्या होगा एंटी सैकलोनिक कंडिशन और less rainfall के लिए responsible इस एडिया में एफरिका की इस चेदर में देखेंगे सहरा डिजर्ट इस डिजर्टिफिकेशन के लिए एक बहुत सारे factor में एक factor यह cold current भी है तो north Atlantic ocean में यह ocean current है warm current और cold current और यह warm current और cold current का कुछ इस तरह से pattern है इस तरह से cyclic pattern है जिस करण से इसके inner side का जो यह जो area देख देखेंगे इसका water क्या होता है stable होता है जल इस्थीर हो जाता है क्योंकि cyclic circulation में middle part का water क्या होता है इस्थीर हो जाता है तो इस stable water area में एक grass जो rootless grass होता है जर विहिन घास होता है जिसका नाम है sargassum और इसी नाम के आधार पर क्या परा है इसका sargassus sea यह भी important है आपके लिए sargassus sea जो है वह कहां है वह north Atlantic ocean के middle part में है sargassus sea का नाम ही परा है sargassum grass से sargassum grass क्या है एक rootless जिसमें जर विहिन घास float कर रहा होता है water में यह होता है यह north Atlantic ocean के current है अब हम लोग देखते है south Atlantic ocean के current के south Atlantic ocean में देखेंगे यह south equatorial current है south equatorial current फिर यह cape of souric है south america का तकराने के बाइद है अलग-अलग branchों में बढ़ जाता है तो इसका एक branch जो है वह higher latitudes की और जाता है जिसका नाम है Brazil current अब्यसी बात है यह नीमनक्छांस से उंचक्छांस की और जा रहा तो यह किस category में होगा यह भी warm current की category में होगा किस current category में है गर्म-जलधारा category में warm current होगा तो अब्यसी बात है आसपास के temperature कोई क्या करेगा यह बढ़ाएगा और बरसा लाएगा यहाँ पर देखेंगे South America के eastern part पर यहाँ पर वरसा अधिक होते है जबकि same time देखेंगे western part यहाँ पर हम लोग अगले वीडियो में डिसकस करेंगे अगले क्लास में जो यहाँ पर अटाकामा डेजर्ट है लेकिन simultaneously eastern part पर क्या है amount of rainfall हाई है फिर यह ब्रजील करेंट जो है यहाँ पर एक आइजलेंड है जिसका नाम है Falkland Island Falkland Island disputed island है between the Argentina और Britain और यहीं से एक और करेंट चलती है जो की उचक्षान से निमनक्षान की और Falkland Dweep के सहारे इसका नाम है Falkland Current और दोनों का meeting place फिर Falkland Dweep के पास है और थंडी जल्धारा ब्रजील की गर्म जल्धारा और Falkland की थंडी जल्धारा वार्म और कोल्ड करेंट के meeting effect जो नदन पार्ट में Labrador Atlantic Drift के थे same effect यह होता है means क्या fishing point होगा कुहासा होगा और बहुत सारी चीजे होगी फिर यह जल्धारा जो है यह पच्छवा पवन के प्रभाव में आके वेस्टरली विंड जैसे उपर में आके North Atlantic Drift था वैसे ही दक्षणी गोलार्द में Southern Hemisphere में आके क्या होता है तो पच्छवा ड्रिफ्ट वेस्टरली ड्रिफ्ट के रूप में पश्चिम से पूरव की और बहता है इसके एक ब्रांच इंडियन ओसियन में चले जाते हैं और एक ब्रांच जो हुआ ब्राजील के कोस्टल एडिया से टक्राते हुए पर निम्न अक्षान्स की और अभी इंपोर्टेंट है समझेगा North Atlantic Drift और उत्री गोलार्द में पच्छवा पवन के परभाव में से चलता है और दक्षणी गोलार्द में भी जो है अंटार्टिका से यह कनेक्ट होने कारण क्या होता है इसका टेंप्रेचर कम होता है फिर यह बैंग्वेला करेंट जो है यह क्या है कोल्ड करेंट है यह भी आपने आसपास के छेतर के टेंपरेचर हो क्या करेगा कम करेगा टेंपरेचर कम होगा तो हवाएं ठंडी होंगी, भारी होंगी और क्या करेगी वा? आई-प्रेसर क्रेट करेगी अंटि-सैकलोनिक कंडिसन और यहाँ पर वरसा नहीं होगी यहाँ पर दो डीजर्ट है एक नामीब डीजर्ट है, दूसरा कालाहडी डीजर्ट है यह desertification के लिए यह banguela current भी responsible है ठीक है बहुत सारे factor है उसमें से एक factor यह भी है तो Atlantic Ocean में चुकी number of currents अधिक है और यहाँ से और current का क्या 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 एक specific pattern है इसलिए यहां से questions generally देखेंगे regular पूछा जाता है हम लोग next class में Pacific और Indian Ocean के ocean current को देखेंगे इसके साथ ही साथ जोगरफी के और भी बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जो कि factual topic है लेगिन आपके exam point अभी है regular questions आदे से plate tectonic उसके भी वह सारे facts है फिर climate logic में ही देखा जाए तो climate classification वहां से regular questions आता है oceanography में एक salinity वहां से regular question ऐसे factual चीज़ों को हम लोग ऐसे चोटे चोटे वीडियो के माद्यम से discuss कर देंगे 10 मिनट 15 मिनट का वीडियो होगा जो कि आप easily आसानी समझ सकते हैं और उसको तयार भी कर सकते हैं तो आज यही रखते हैं और कल अब इस वीडियो में हम लोग यही तक रखते हैं और फिर से जो है next वीडियो में लोग next ocean के साथ discuss करते हैं thank you thanks a lot all of you